तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी वीडियो को। सबसे पहले बात करते हुए WrestleMania 40 की रिंग अनाउंसर के बारे में। नाइट वन नाइट टू दोनों की दोनों नाइट्स की अनाउंसमेंट जो है Samantha Irvin करने वाली है। अपडेट निकल के सामने आई है, बताया गया है, अनाउंसमेंट हुई है Samantha Irvin will be the ring announcer for every match on both nights of WrestleMania 40 this weekend. अक्सर होता है कि नाइट वन कोई और होस्ट कर रहा है तो नाइट टू कोई और, लेकिन यहाँ पे भाई नाइट वन नाइट टू दोनों नाइट्स Samantha Irvin ही होस्ट करने वाली है। हालांकि कुछ और लोगों की अपॉर्चुनिटी चली गई, लेकिन Samantha Irvin के लिए WrestleMania ये वाला काफ़ी स्पेशल, काफ़ी हिस्टोरिक हो जाएगा। काफ़ी सारे फैंस इनकी अनाउंसमेंट पसंद करते हैं, बहुत ही ज़्यादा अप्रिसिएट की जाती है इंटरनेट पे हमेशा। तो ये क्या करने वाली है भाई, मैच से पहले की अनाउंसमेंट करेंगी, सुपरस्टार्स की एंट्रेंस पे अनाउंसमेंट करेगी, मैच एंड होने पे अनाउंसमेंट करेंगी, बीच में कुछ हो गया तो वो भी काम इनका ही है। यानी कि अभी के हिसाब से भाई ओवरऑल Samantha Irvin के कब्जे में सारी चीज़ दे दी गई है अनाउंसमेंट वाली, नाइट वन नाइट टू दोनों के लिए। एंड भाई roman reigns वर्सेस कोडी के भी मैच को अनाउंस करेंगी, साथ में Roman and Rock versus Rollins and Cody के मैच को भी। तो भाई इनके भी करियर के अंदर ये एक बहुत ही हिस्टोरिक नाइट होने वाली है, या फिर कह लो हिस्टोरिक दो नाइट्स होने वाली है। तो कॉन्ग्रेचुलेसन Samantha Irvin को, अनाउंसमेंट तो भाई अनडाउटली अच्छी करती हैं, अभी के हिसाब से ये कुछ है इनको लेके अपडेट। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अमेरिकन नाइटमेयर Cody Rhodes को लेके। तो मैंने आपको बताया था कि जो डाउन स्टेट बैंड है जो कि भाई किंगडम को ओन करता है, जो कि Cody Rhodes का थीम है, ये कुछ टीज कर रहे हैं काफी टाइम से WrestleMania के लिए कि Cody Rhodes के लिए कुछ ये ड्रॉप करने वाले हैं। अब काफी सारे लोगों को लगा था भाई कि ये लाइव परफॉर्म करेंगे WrestleMania में, जो कि अभी भी हो सकता है, लेकिन इन्होंने भाई एक थीम ड्रॉप करा है, एक न्यू थीम ड्रॉप करा है Cody Rhodes का। हालांकि सेम थीम है, लेकिन भाई यहाँ पे कुछ चेंजेस करे गए हैं, कह सकते हो आप लोग यहाँ पे कि मॉडिफाई करा गया है एंड यहाँ पे एक नया वर्जन आया। अब जाके आप इसको भाई सुन सकते हो ट्विटर वगैरह पे भी, स्पॉटीफाई पे जाके सुन लो इनके प्रोफाइल पे डाउन स्टेट के, वहाँ पे आपको ढंग से सुनने को मिल जाएगा। लेकिन ये कैसा है, इसके ऊपर रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है, तो लोगों को ये वाला थीम बिल्कुल पसंद नहीं आया। लोग कह रहे हैं कि भाई ये क्या बना दिया, जो कोडी की ओरिजिनल थीम है वो ऑलरेडी काफ़ी गोटेड है, वो ज़बरदस्त है, इसकी नीड ही नहीं थी। एंड पॉसिबली WWE इसको जो है यूज़ करने वाली है WrestleMania के अंदर। अगर मेरे ओपिनियंस पूछोगे भाई तो मुझे पसंद आया अनडाउटली, मुझे अच्छा लगा, लेकिन हाँ बीच में एक रैपिंग वाला पार्ट आ रहा है वो काफ़ी सारे लोगों को नहीं पसंद आया, ऑलमोस्ट किसी को नहीं पसंद आया एंड वो मुझे भी नहीं अच्छा लगा। बाकी जो मिक्सिंग करी गई है, ये चेंजेस जो करे गए इस न्यू वर्जन में, वो काफ़ी बेटर लगा मुझे। एंड I think अगर कोडी इसको यूज़ कर रहे हैं WrestleMania के अंदर तो भाई अच्छी एंट्रेंस होगी, मज़ेदार एंट्रेंस होगी। बस भाई उस रैप वाले पार्ट के बारे में नहीं कुछ कह सकता मैं, उसको लेकर मैं भी काफ़ी अनश्योर हूँ। लेकिन अभी के हिसाब से फैंस ने क्रिटिसाइज करा इस वर्जन को। Let's see WWE इसको यूज़ करती है कोडी के एंट्रेंस के लिए या फिर नहीं, लेकिन अगर नहीं करना होगा भाई तो फिर इतनी मेहनत करके इतना टीज करके बनाने का फिर कोई सेंस ही नहीं बनता है। तो पॉसिबली ये लाइव परफॉर्म कर सकते हैं इस वाले थीम को Cody Rhodes की एंट्रेंस के दौरान। अगर आप लोगों ने सुना है तो भाई कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा है, एंड अगर आपने नहीं सुना है तो जाओ स्पॉटिफाई पे जाके सुनो, down state kingdom Cody Rhodes new version है, जाके सुन सकते हो आप लोग। उसके बाद आके रिव्यू दे सकते हो कि आपको कैसा लगा एंड क्या WWE को Cody Rhodes की WrestleMania entrance के अंदर इस वाले थीम को यूज़ करना चाहिए। कमेंट करके आपके जो भी ऑनेस्ट थॉट्स है लिख के बताना। स्पेशल एंट्रेंस की बात करिए भाई तो Cody Rhodes का पता नहीं भाई उनके एंट्रेंस में परफॉर्मेंस लाइव होगी या फिर नहीं, लेकिन drew McIntyre के स्पेशल एंट्रेंस को लेकर कंफर्मेशन है एंड ये एक अच्छी अपडेट है। मैं आपको बता दूं फाइटफुल की रिपोर्ट है, कहा जा रहा है Drew McIntyre WrestleMania entrance It's set to feature a large number of extras promising a spectacle for fans. इसका मतलब क्या है, मैं आपको बता दूं कि Drew McIntyre की जो WrestleMania Entrance होगी उसके लिए प्लान्स है कि WWE बहुत एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज़ ला रही है। यानी कि भाई अब ये एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज़ किस रोल में होंगे वो नहीं पता, लेकिन एंट्रेंस में बहुत सारे आपको या तो सिक्योरिटी गार्ड्स देखने को मिल सकते हैं या तो बैंड बाजा वाले <laughs> देखने को मिल सकते हैं, यानी तो हो सकता है भाई कि कुछ और आएंगे, लेकिन बहुत सारे बंदे होने वाले हैं एंट्रेंस में, बहुत सारे क्रू मेंबर्स होने वाले हैं Drew McIntyre की एंट्रेंस पे। कहा जा रहा है कि ये तो पक्का है कि फैंस के लिए एक स्पेक्टेकल होने वाला है। तो आखिर McIntyre के एंट्रेंस के लिए क्या प्लान हो रहा है नहीं पता, लेकिन McIntyre के लिए काफ़ी ह्यूज नाइट है, काफ़ी मैसिव नाइट है। यहाँ पे फाइनली फैंस के सामने Drew McIntyre world champion बनेंगे, उन्हें उनका मोमेंट मिलेगा। बस अंतर यह है कि इस बार Drew McIntyre हील है, बेबी फेस नहीं है, तो हील के हिसाब से हील जैसी एंट्री होगी एंड काफ़ी सारे क्रू मेंबर्स यहाँ पे इन्वॉल्व होने वाले हैं, बहुत सारा एक्स्ट्रा क्रू आने वाला है इनकी एंट्रेंस के लिए। सो let's see night to में हमें पता चलेगा ये WrestleMania 40 के। आप क्या चाहते हो कैसा होना चाहिए, या फिर कुछ अगर आप गेस कर सकते हो तो कमेंट करके बताना। फिलहाल के हिसाब से special entrance Drew McIntyre Scottish Warrior के लिए 110% कंफर्म हो चुकी है फाइटफुल के इस रिपोर्ट के बाद। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी अगली स्टोरी के बारे में जो कि है the monster among man Braun Strowman को लेकर। तो भाई Braun Strowman का रिटर्न हमें WrestleMania 40 के अंदर क्या देखने को मिल सकता है, तो मैं आपको बता दूं इसके चांसेस हैं, इसको लेकर रिपोर्ट है, ये भी फाइटफुल की ही रिपोर्ट है, आप लोग देख सकते हो। Braun Strowman has been confirmed to be in town, adding to the anticipation for potential surprises at WrestleMania 40। कहा जा रहा है कि जो Braun Strowman है भाई वो फिलाडेल्फिया में प्रेजेंट होने वाले हैं एंड इससे जो है भाई लोगों की एंटिसिपेशन बढ़ रही है अब धीरे धीरे कि हमें WrestleMania के अंदर शायद इनका रिटर्न भी देखने को मिल जाए। तो Braun Strowman भी कंफर्म हो चुके हैं कि WrestleMania की लोकेशन पे होंगे, लेकिन ये इन्वॉल्व कहाँ पे होंगे उसका मुझे कोई आइडिया नहीं है। मुझे तो ऐसा कोई एज सच स्पॉट नहीं दिख रहा जहाँ पे Braun Strowman अचानक से आके घुस जाएंगे एंड चीज़ें सेंस बनाएगी। अगर Andre the Giant battle royal शायद WrestleMania किक ऑफ में हो रहा होता तो शायद मुझे लगता कि हाँ भाई Braun Strowman आ जाएंगे, बट you never know भाई, अभी के हिसाब से WWE कुछ भी कर सकती है। अगर वो ला रही है टाउन के अंदर है प्रेजेंट वगैरह, तो कहा गया फाइटफुल की रिपोर्ट से कि Braun Strowman प्रेजेंट होंगे एंड then हो सकता है कि इनका आपको SURPRISE RETURN जो कि इतने टाइम बाद वापस आ सकते हैं WrestleMania 40 के अंदर। एक्चुअली में बात तो ये है भाई कि जो Braun Strowman है वो इंजर्ड थे, लेकिन फिर उसके बाद वो रिहैब में गए, रिकवरी हुई धीरे धीरे, उसके बाद जिम वगैरह हिट करने लगे, तो अभी वो पिछले कुछ टाइम से सही दिख रहे थे, उनकी रिकवरी भी सही हो रही थी, मीडिया अपीयरेंस वगैरह भी दे रहे थे, बीच में इंडिया भी आए थे, तो सारी चीज़ें सही चल रही है Braun Strowman को लेकर। तो यस रिटर्न रेडी तो वो पक्का है, बाकी देखना होगा कि WrestleMania 40 में प्रेजेंट होते हैं या फिर नहीं। बिल्कुल टाउन में तो वो होने वाले हैं, फिलाडेल्फिया में WrestleMania की लोकेशन में कंफर्म है कि आपको वो देखने को मिलेंगे। अब आपको तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ वहाँ पे होने वाले हैं, वहाँ पे जो लोग होंगे उनको देखने को मिलेंगे। अगर WrestleMania में आ जाएंगे तो देखने को मिलेंगे पक्का आपको। बात कर लेते हैं गाइस हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि रिलेटेड है Rock के BETRAYAL से। Rock का BETRAYAL भाई होगा या फिर नहीं WrestleMania के अंदर, अब ये थोड़े डाउट के अंदर है बिकॉज Rock ने ज़्यादा ही पीट दिया Cody Rhodes को, तो अब वो बिट्रे करेंगे Roman को, तो क्या वो चीज़ सेंस बनाएगी, स्पेशली जब हेल्प करने आने वाले हैं Stone Cold and John Cena वगैरह रूमर्ड हैं, तो फिर Rock क्यों ही बिट्रे करेंगे Roman को। तो अभी वो क्वेश्चन है एक, लेकिन मैं आपको बता दूं कि शायद से आइडिया लग चुका है कि रॉक का फ्यूचर क्या होगा WrestleMania से लेके उसके बाद तक का क्या है ये मैं आपको पहले रिपोर्ट दिखाना चाहता हूँ, अपडेट दिखाना चाहता हूँ ताकि आप थोड़ा समझ सको। कहा गया भाई यहाँ पे after this weekend WrestleMania 40 the Rock will jump right into filming his next movie role for the Smashing Machine. कहा जा रहा है कि जो रॉक है भाई WrestleMania के बाद तुरंत ही जाएंगे अपनी नई फिल्म शूट करने के लिए, यानी कि स्मैशिंग मशीन को उसकी शूटिंग इनकी चालू हो जाएगी। अब ऐसे में भाई रॉक ने भी इसके ऊपर कमेंट करा, वो कहते हैं कि देखो यार मैं WWE के साथ लगा रहूँगा, मैं बोर्ड में आ चुका हूँ तो ऐसा नहीं कि मैं गायब हो गया WrestleMania के बाद, नहीं, मैं कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होते रहूँगा। बोर्ड में तो मैं वैसे भी शामिल हूँ, यानी कि जो भी चल रहा है सब कुछ मेरे हेल्प से ही चल रहा है, यानी कि मैं बोर्ड में हूँ तो मेरा कहीं ना कहीं इनपुट है उसमें, यानी कि भाई रॉक एब्सेंट होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं प्रेजेंट होने वाले हैं बैक स्टेज रोल्स में WWE के अंदर, ये कुछ इन्होंने कहा था। अब ऐसे में इससे क्या हम लोग आइडिया लगा सकते हैं, तो पॉसिबली आपका WrestleMania SPOILER है, because rock WrestleMania के बाद अगर एब्सेंट होने वाले हैं टीवी से, दैट मीन्स कि शायद रॉक एंड रोमन वाला जो BETRAYAL एंगल है हमें देखने को मिले। आखिर रॉक अचानक से टीवी से गायब कैसे हो जाएंगे भाई? ये तभी होगा जब ब्लड लाइन ब्रूटल अटैक करेगी रॉक पे, एंड ये तभी होगा जब रॉक बिट्रे करेंगे roman reigns को। तो पॉसिबली BETRAYAL वाली सीन भाई अभी भी कहीं ना कहीं एक तरीके से लागू हो रही है WrestleMania में मैच में, एंड हो सकता है कि WrestleMania में रॉक बिट्रे कर दें, या फिर BETRAYAL छोड़ो भाई रोमन की हेल्प ही ना करें, BETRAYAL तो छोड़ो हेल्प ना करे, वो इनडायरेक्ट BETRAYAL हो जाए, एंड उसके बाद roman reigns वगैरह एडवर्टाइज्ड हैं स्मैकडाउन के लिए, तो then roman reigns आए एंड उसके बाद रॉक पे अटैक वगैरह करे ब्लड लाइन के साथ मिलके। देन उसके बाद WWE इस वाली स्टोरी को यूज़ करके रॉक को टेलीविजन से ऑफ दे सकती है, एंड उसके बाद रॉक कुछ महीने गायब रहेंगे जब तक इनकी शूटिंग कंप्लीट नहीं हो जाती है, या फिर बीच बीच में भी आ सकते हैं। एंड अभी के हिसाब से ये आइडिया लग रहा है कि रॉक इस तरीके से WWE टेलीविजन से लीव लेंगे WrestleMania के बाद, यानी कि ब्लड लाइन का ब्रूटल अटैक होगा। ब्लड लाइन का ब्रूटल अटैक कब होगा? जब रॉक या तो रोमन की हेल्प नहीं करेंगे WrestleMania में, या तो डायरेक्ट बिट्रे कर देंगे। तो अभी के हिसाब से शायद हमें हमारा एक और MASSIVE SPOILER मिल गया भाई कि रॉक किस तरीके से टेलीविजन से एब्सेंट होंगे WrestleMania के बाद। अभी के लिए आप क्या सोचते हो कमेंट करके बताना। इस वीडियो के लिए गाइस यही कुछ अपडेट्स थी, सब्सक्राइब कर लो नहीं करा है आपने तो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाली है, कुछ घंटे बाकी हैं WrestleMania को, कल SmackDown hall of fame, then उसके बाद हमें देखने को मिलेगा WrestleMania night 1 नाइट 2, तो भयंकर वीडियोस आएगी। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेट करके रखो, मेरी मेहनत का भी फल मुझे मिल जाएगा, मोटिवेशन भी मिलता है मुझे, बाकी आपको भी कंटेंट मिलेगा सामने से। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, फॉलो करें इंस्टा ट्विटर पे, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप चैनल की भी, सबको फॉलो कर लेना भाई। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।